Hello guys, welcome back again to your YouTube channel Vision Architect. मैं ARCHITECT कपूर आज फिर एक नए टॉपिक के साथ आया हूँ आप लोगों के साथ डिस्कस करने के लिए। आज का जो टॉपिक है वो है MARBLES VS TILE। उससे पहले एक इम्पोर्टेंट बात, अब से जो हमारी वीडियोस आएंगी वो मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे आएंगी ऑल्टरनेट डेज पे। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम टॉपिक के बारे में। टॉपिक जो हमारा है वो है MARBLES VS TILE। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या प्रॉपर्टी का DIFFRENCE होता है और क्या कॉस्टिंग पड़ती है। एट क्राइटेरियाज हैं जिसको हम कवर करेंगे हम। तो पहले हम जान लेते हैं कि MARBLE होता क्या है। MARBLE जो होता है मेटामॉर्फिक रॉक से बनता है। मेटामॉर्फिक रॉक होता है, उसको जब हम ऑल्टर करते हैं लाइमस्टोन या फिर डोलोमाइट के साथ, तब ये हमारे को हमारा MARBLE मिलता है। बहुत ही डिफरेंट नेचुरल कलर्स में अवेलेबल होता है, जैसे वाइट हो गया, ब्लैक हो गया, ग्रीन और भी कई सारे जो नेचुरल कलर्स होते हैं उनमें अवेलेबल होता है। डिफरेंट क्वालिटीज होती हैं इसकी और ये बेसिकली जो हमारा यूज़ किया जाता है या तो आर्किटेक्चरल पर्पस और ये स्कल्पचर्स में यूज़ किया जाता है। और जो हमारी TILES होती हैं वो हमारी क्ले से बनती हैं, जो डिफरेंट उसके सब्सटेंसेस उसमें ऐड ऑन होते हैं, जैसे सिलिका हो गया, क्वार्ट्ज हो गया, जो हाई टेम्परेचर पे बेक किए जाते हैं तब जाके हमारी TILES बनती हैं। तो बहुत हमारा क्वेश्चन होता है कि हम लोग जब भी घर कंस्ट्रक्ट करते हैं तो हमें किस टाइप की हमें फ्लोरिंग करनी चाहिए। तो बेसिकली जो हमारे जो वॉशरूम एरिया होते हैं उसमें तो हमें हमें टाइल ही प्रेफर करनी चाहिए, क्योंकि जो MARBLE होता है वो हमारा स्लिपरी हो जाता है। जब उसे पूरी पॉलिशिंग कराते हैं तो वो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है वॉशरूम में, कहीं स्लिप ना कर जाए। एजेड पीपल हैं घर में तो उनके लिए प्रॉब्लम है कि वॉशरूम में ध्यान से जाना पड़ेगा, स्लिप ना हो जाए। तो इसलिए प्रेफर किया जाता है कि जो हमारी वॉशरूम्स में हमारी जो है TILES यूज़ करी जाए। TILES में क्या है, डिफरेंट वैरायटी मिल जाती है, टेक्सचर्स मिल जाते हैं और बहुत ही थ्री डी लुक्स भी मिलते हैं उसमें TILES में, जो हमारे वॉशरूम को जो है एनहेंस कर देते हैं उसकी एस्थेटिकल ब्यूटी को। अब जो हमारे एट कैरेक्टर्स हैं जिस पे हम बात करने वाले हैं, उसमें पहला कैरेक्टर जो हमारा प्रॉपर्टी के ऊपर है। MARBLES जो होते हैं वो हमारे डेंस होते हैं, पोरस होते हैं और उनका हाई एब्जॉर्प्शन होता है वाटर का। एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टी जो होती है वाटर की वो हाई होती है। और जो हमारी TILES होती हैं वो हमारी लेस वाटर एब्जॉर्बेंट होती हैं। तो ये एक रीज़न होता है इनका वाटर एब्जॉर्प्शन के ऊपर जब हम बात करते हैं, तभी ये होता है जब हमारे कुछ भी अगर MARBLE के ऊपर हमारे फ्लोर के ऊपर कुछ गिर जाता है तो हमें फटने से क्लीन करना पड़ता है, वरना वो एब्जॉर्ब कर लेता है और टाइल नहीं करती है। अब हम बात करते हैं वैरायटी एंड फिनिशेस के बारे में, जो हमारा दूसरा पॉइंट है। जो TILES है हमारी डिफरेंट वेराइटीज में आती हैं और डिजाइन में, कलर, प्रिंट एंड टेक्सचर में। उनमें डिफरेंट डिजाइन होते हैं। हम वुड का ले सकते हैं, बैम्बू का ले सकते हैं और MARBLES का भी ले सकते हैं। ये जो TILES होती हैं वैसे सूटेबल होती हैं हमारी इंटीरियर और एक्सटीरियर दोनों के दोनों केसेस में हम इसको यूज कर सकते हैं।
और जब मार्बल की बात करी जाती है, नेचुरल रॉक्स होते हैं। जो मार्बल होता है वो हमारा अवेलेबल होता है ब्लॉक्स में या फिर स्लैब्स में या फिर TILES के लुक में। तो हम उन किन भी कैटेगरीज में हम खरीद सकते हैं, हमें जिस हिसाब से हमारी रिक्वायरमेंट हो। और ये नेचुरल कलर से आते हैं इसमें, जैसे कि हमारा ब्लैक हो गया, वाइट हो गया, ग्रीन हो गया, ब्राउन हो गया, ग्रे और भी नेचुरल कलर्स हमारे होते हैं और डिफरेंट ग्रेड्स आते हैं मार्बल के। और जो इसमें हम बात करते हैं कि जब हम इसमें पॉलिश कर देते हैं तो इसकी जो शाइनिंग होती है वो और एस्थेटिक लुक्स को जो है बढ़ा देती है। अब जो हमारा तीसरा पॉइंट है जिसके ऊपर हम बात करने वाले हैं वो है इंस्टॉलेशन के ऊपर। जी हाँ, TILES की जो इंस्टॉलेशन है बहुत ही आसान होती है। जो अगर हमें जितना टाइम है मार्बल फ्लोरिंग में करने में लगेगा, अगर हमें एक महीना लग रहा है तो वही हम TILES में हम पाँच छः दिन में हम उस काम को कंप्लीट कर सकते हैं। चौथा जो पॉइंट है हमारा वो है मेंटेनेंस के ऊपर। बात करते हैं हम TILES की। TILES जो होती है हमारी नॉन पोरस होती हैं। इसकी क्लीनिंग भी हमारी बहुत इजीली हो जाती है। सिर्फ एक वेट क्लोथ से अगर हम क्लीन करते रहें इसको रेगुलर बेसिस पे तो ये हमारी क्लीन रहती हैं। इसमें अगर कोई हमारा ऐसे एसिड स्पिल हो जाता है या कुछ पानी गिर जाता है या कुछ ऑयल वगैरह गिर जाता है तो ये इसको जो है इसकी लो एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टी की वजह से ये इसको एब्जॉर्ब नहीं करता है और इसमें स्टेन नहीं रहते हैं। वही अगर हम बात करें मार्बल की, तो मार्बल की क्लीनिंग भी थोड़ी मुश्किल होती है। अगर टाइम टू टाइम अगर हम इसे रेगुलर क्लीन ना करें तो हम देखेंगे कि कुछ ईयर्स के बाद ही येलोइश पड़ जाता है। तो इसकी क्लीनिंग बहुत ज़रूरी है। और अगर इस पर कुछ भी सामान या एसिड या कोई ऑयल वगैरह स्पिल हो जाए तो हमें इसको तुरंत ही क्लीन करना पड़ता है। अगर नहीं करेंगे तो ये इसे एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि इसकी एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होती है। एब्जॉर्ब कर लेगा तो फिर उसका जो है स्टेन आपके मार्बल पे रह जाएगा, फिर वो हमेशा ही वैसा ही आपको दिखेगा। पांचवा जो हमारा टॉपिक है वो है ड्यूरेबिलिटी। ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं तो उसमें क्या है, मार्बल हमारा जो है ज़्यादा ड्यूरेबल रहता है। अब क्योंकि मार्बल में अगर क्रैक भी आ जाए तो उसको हम रिपेयर कर सकते हैं, उतने पार्ट ग्राउटिंग करके हम उसको चेंज कर सकते हैं। कि जब टाइल की जब बात आती है, हम टाइल में अगर हमारे क्रैक्स आ जाए वो जल्दी टूट जाती है, कोई हैवी सामान उस पर गिर जाए। मार्बल में ऐसा नहीं होता है। तो टाइल का हमें दिक्कत होता है, हमें तो पूरी टाइल उसे चेंज करनी पड़ती है। कई बार क्या होता है, हमने बहुत टाइम हो गया हमें टाइल लगाए में तीन चार साल हो गए, तो हमें उस टाइप की सेम टाइल हमें मिलना मुश्किल हो जाती है। तो वो फिर हमारे को प्रॉब्लम क्रिएट करती है कि हमारे पूरे एरिया की या तो हमें पूरी टाइल चेंज करनी पड़ेगी या हमें किसी और सिमिलर कलर की उससे मिलती हुई एक और सी एक हमें उस टाइल को उसे रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इस मामले में जो है हमारा मार्बल ज़्यादा ड्यूरेबल रहता है। मार्बल जो है हर वैरायटी में अवेलेबल रहता है, कैसे कभी भी आप उसको ले सकते हैं। कोई इसका ये नहीं है कि थोड़ा टाइम बाद पुराना हो गया या तो सेम एक मतलब पैटर्न होता है, टेक्सचर्स होते हैं, वो आपको इजीली अवेलेबल हो जाते हैं और वो ड्यूरेबल भी रहता है, इतना जल्दी से टूटता भी नहीं है अगर उस पर कोई हवा हैवी सामान भी कुछ उस पर ऊपर गिर जाए। अब जो हमारा सिक्स पॉइंट है वो है हमारा कॉस्ट के ऊपर है। कॉस्ट जो है थोड़ा DIFFRENCE तो करती है। खैर जब हम मार्बल की बात करें तो मार्बल हमारे बहुत कॉस्टली हमें पड़ जाते हैं, क्योंकि अगर एक हम अच्छा मार्बल भी लेने जाएं तो कम से कम तीस से पचास रुपये पर स्क्वायर फीट हमें पड़ेगा एक मार्बल।
और उसी के ऊपर डिपेंड करते हैं सारी क्वालिटी। अगर सस्ते भी मिल जाते हैं, बीस रुपए से भी शुरू आते हैं, पर वो है कि ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होते, वो टूट जाते हैं जल्दी, अगर सामान गिर जाए तो उसमें क्रैक आ जाएगा, तो दिक्कत प्रोवाइड करते हैं। अगर यही हम हायर एंड में चले जाएं, अगर हम और हम बात करें कि जो हमारा इटालियन MARBLE होता है तो वो तो साढ़े छः सौ से पच्चीस सौ रुपये पर स्क्वायर फीट पे भी आपको मिलता है। तो ये लग्जरी है एक तरीके से, MARBLE एक लग्जरी लाइफ को डिपेक्ट करता है। तो इसकी रेंज पे आप, हम बहुत सारे डिफरेंट रेंजेस हैं उस पर हम डिफर करते हैं। तो कॉस्टिंग तो हमारे को MARBLE की महंगी पड़ती है। बल्कि टाइल की भी हम बात करें तो अगर हम अच्छी TILES लें अगर किसी कंपनी की, तो वो भी हमें पैंतीस से पचास पचपन रुपए पर स्क्वायर फीट ही पड़ेगी। TILES जो है हमारी थोड़ी अफोर्डेबल फिर भी हमें पड़ जाती हैं अगर इसके हम टोटल ओवरऑल कॉस्ट और मटेरियल और इन सब के ऊपर बात करी जाए तो, क्योंकि मटेरियल भी इसमें ज़्यादा नहीं होता, सीमेंट का एक केमिकल आता है उसको हम मिक्स करके हम आराम इजीली इसको हम लगा भी सकते हैं, तो इसमें इतना कोई हमारे लिए इशू क्रिएट नहीं होता। अब हम बात करते हैं जो हमारे सातवां पॉइंट है वो हमारा एस्थेटिक व्यू। MARBLE जो है हमारा स्टार्टिंग से ही जो है लग्जरी लाइफ को डिपिक्ट करता है। जैसे कि हमने कभी भी देखा होगा बड़े बड़े जो पैलेसेस होते हैं या कोई भी ग्रैंडनेस चीज या जैसे कॉम्प्लेक्स बनते हैं तो उसमें हमेशा MARBLE की रेंज यूज की जाती है, क्योंकि MARBLE जो है जब पॉलिश होने के बाद उसकी जो शाइनिंग आती है ना, वो TILES उस लेवल को कभी मैच कर ही नहीं सकती। तो ये एक बहुत अच्छी क्वालिटी होती है MARBLE की। आप हायर एंड का जब भी MARBLE कहीं यूज करेंगे, उसकी पॉलिशिंग कराएं, तो इसके एक एक MARBLE की अपनी एक एक क्वालिटी होती है जो एक शाइनिंग करते हैं, उसको डिपेंड करती है कि एक कैरेक्टरिस्टिक है एक एक MARBLE का। यही हम टाइल की बात करें तो टाइल में क्या है कि आप चाहे ग्रे MARBLE जैसी TILES भी ले लें, पर वो लुक नहीं आ पाता है, वो शाइनिंग उनकी अलग ही होती है। जो कंपेयर करी जाए MARBLE की पॉलिश की बाद जो शाइनिंग आती है और TILES की जो शाइनिंग होती है वो बहुत डिफरेंट होती है। वो कभी भी उस तरीके का रिच लुक नहीं ला सकती, भले ही हमारे वैरायटी बहुत सारी होती है, बहुत डिफरेंट है की वैरायटीज हम ले सकते हैं, डिफरेंट पैटर्न्स में ले सकते हैं, एंटी स्केड केड, उसमें जो MARBLE के ऐसे लाइनिंग्स भी आती हैं, पर वो अलग ही चमकती हैं और वो डिफरेंट क्रिएट कर देती हैं। पता लग जाता है कि MARBLE की, जैसे कहते हैं ना कि MARBLE MARBLE ही होता, तो DIFFRENCE आ ही जाता है। लास्ट जो हमारा पॉइंट है, आठवां जो हमारा है, वेयर टू यूज। TILES जो हमारी होती है इंडोर और आउटडोर दोनों में हम इसको यूज कर सकते हैं। इसमें कोई ऐसा स्पेसिफिक नहीं है, क्योंकि आउटडोर के लिए बहुत सारी वैरायटी आती हैं, हैवी लोड वाली भी TILES आती हैं जो आपका पर स्क्वायर फीट बहुत ज़्यादा आपका वेट बेयर कर सकती हैं। तो ज़्यादा सारे एरियाज में जहाँ ज़्यादा वर्क होता है या लोड होता है, गोडाउन्स वगैरह में आप वो TILES यूज़ कर सकते हैं। और इंडोर में भी आपकी TILES टाइल फ्लोरिंग होती है, different anti skid skid washrooms में यूज़ होती है। अब जब MARBLE की हम बात करते हैं तो MARBLE एक तो हमें हमें बेडरूम्स और हमारे जो इनर इंडोर एरियाज होते हैं उसमें हमें ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। एक तो हमें इसे वॉशरूम्स में नहीं यूज़ करना चाहिए क्योंकि कि ये ना येलोइश पड़ जाता है और थोड़े थोड़े दाग छूट जाते हैं। फिर इसको टाइम टू टाइम आपको मेंटेन करना पड़े, पॉलिश करानी पड़े, घिसाई करा के फिर ठीक करना, ठीक करवाना पड़ता है। तो इसलिए प्रीफर किया जाता है कि मार्बल जो हमारे हैं, जो ये बेडरूम्स में ड्राइंग रूम्स हो गए या किसी ग्रैंड हॉल एरिया में हो गए, एंट्रेंसेस, पैलेसेस, इन सब में यूज़ किए जाते हैं ताकि इनकी रिचनेस और लग्जरी अच्छे से हम वहाँ डिपेक्ट कर सकें, हम दिखा पाएँ। तो दोस्तों ये एक छोटा सा DIFFRENCE था कि ये MARBLES और TILES में हम कैसे डिपेंड, कैसे हम DIFFRENCE कर सकते हैं। जो मेरी पर्सनल वो चॉइस है वो मैं हमेशा मार्बल यूज़ करता हूँ। तो ये एक मार्बल क्या है ना, एक लॉन्ग लाइफ लॉन्ग लाइफ हो जाती है डिपेक्टिंग कि कितने लॉन्ग लाइफ चलता है ये, क्योंकि जो मार्बल की एक लाइफ होती है 25 से 30 साल तक होती है। अगर ये आप नॉर्मल एक घर अपना कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो एक आदमी जो है नॉर्मल अपनी लाइफ में एक ही घर कंस्ट्रक्ट कर पाता है। मतलब अगर एक मिडिल क्लास फैमिली को देखा जाए तो वो चाहेगा कि जो मटेरियल है चाहे थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाए, पर एक बारी जो वन टाइम वो बेस्ट लगे। तो मेरी प्रेफरेंस यही रहती है कि मार्बल यूज़ करा जाए। हाँ, अगर आपके पास बहुत सारे डिफरेंट हाउसेज हैं या अगर आप अपार्टमेंट टाइप बना रहे हो तो आप अगर प्रॉपर्टी पर्पज के यूज़ से बना रहे हैं, अगर आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो आप वहाँ पे फ्लोरिंग जो है अपनी टाइल फ्लोरिंग भी करा सकते हैं। तो वो आपकी प्रॉपर्टी के ऊपर भी डिफरेंट उसके यूजेस के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी टाइप की फ्लोरिंग करा रहे हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो थी एक, एक MARBLE VS TILES के ऊपर। बाकी अब जो नेक्स्ट वीडियो है हमारी वेडनेसडे को आएगी एक नए टॉपिक के साथ, हम फिर आपके साथ मिलेंगे। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस टाइप की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तब तक के लिए मैं आर्किटेक्ट कपूर आपसे इजाज़त चाहता हूँ। Thank you.